नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है मिथुन राशि का October 2019 का राशिफल। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अक्टूबर का माह मिथुन राशि के जातकों के लिए क्या लेकर आया है। सबसे पहले हम मिथुन राशि में ग्रह गोचर देख लें तो मिथुन राशि में राहु महाराज विद्यमान है, कन्या राशि में सूर्य व मंगल की युति है, पंचम भाव में तुला राशि में शुक्र व बुध विराजमान है। आगे चलकर 17 अक्टूबर के बाद शुक्र के साथ सूर्य की भी युति हो जाएगी और सूर्य नीच राशि में होने के कारण नीच भंग राजयोग बनाएँगे। वृश्चिक राशि में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है। सप्तम भाव में धनु राशि में शनि व केतु की युति है। तो ये तो है मिथुन राशि वालों का ग्रह गोचर। अब हम बात करें कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए अक्टूबर के माह में क्या है, उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपकी चंद्र राशि जो है मिथुन है तो ऐसी स्थिति में गोचर आप पे लागू होता है। जो महत्वपूर्ण बात है मिथुन राशि के जातकों के लिए अक्टूबर माह में वो ये है कि उनके लिए पंचम भाव बहुत बली होकर आया है। पंचम भाव में स्वराशि का पंचमेश व बुध बैठा है। पंचम भाव से हम विचार करते हैं मनोरंजन जगत का, मीडियो का, मीडिया, फिल्में, अभिनय, एक्टिंग, शेयर, लॉटरी, पत्रकारिता, इस तरह की ये फील्ड, एक्टिंग यानी जो कला कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, पत्रकारिता का क्षेत्र, ये क्रिएटिविटी का क्षेत्र होता है पंचम भाव। और पंचम भाव में क्रिएटिविटी का कारक शुक्र अपनी स्वराशि में विराजमान है। इसलिए पंचम भाव से जुड़े व्यवसायों में जितने जातक लगे हुए हैं और उनकी अगर मिथुन राशि है तो उनके लिए बड़ा बहुत बेस्ट टाइम है, आपको अपनी फील्ड में सफलता मिल सकती है। और सफलता मिलने की पुष्टि कर रहे हैं सत्रह अक्टूबर से जब सूर्य यहाँ पर आकर नीच भंग राजयोग बनाएँगे शुक्र के साथ, तो आपको अपने क्षेत्र में मान सम्मान व प्रतिष्ठा मिल सकती है। जहाँ तक हम बात करें प्रेम संबंधों के लिए, तो प्रेम संबंधों के लिए जो समय है काफ़ी उत्तम है। पंचमेश शुक्र की लग्नेश के संयुति इस बात का संकेत दे रही है कि आपके प्रेम संबंध अच्छी तरह पल्लवित होंगे और आप फ्यूचर में हो सकता है अपनी विवाह के लिए भी प्लान कर सकें। विद्यार्थी वर्ग का मन पढ़ाई में अच्छा लगेगा। मिथुन राशि के जातकों को संतान के संबंध में कोई शुभ सूचना मिल सकती है। आपको संतान को लेकर कोई चिंता चल रही थी तो आपकी चिंता वो जो है दूर हो जाएगी। अब हम बात करें कि धन के संबंध में, तो लाभेश मंगल की दृष्टि धन भाव लाभ भाव पर होना इस बात का संकेत है कि धन का आगमन होता रहेगा और धन को लेकर कोई ज़्यादा बड़ी चिंता करने की जरूरत नहीं है। पर मैं एक बात आपको ये बताना चाहती हूँ कि मिथुन राशि के जातक, जैसा कि हम देख रहे हैं अपने पिछले के वीडियो में हमने बात करी कि मिथुन राशि के जातक लगातार संघर्ष कर रहे हैं, उसका रीजन यह है कि उनका दशमेश गुरु छठे भाव में बैठा है। दशमेश गुरु छठे भाव में बैठकर उनके दशम भाव को तो अपनी पंचम दृष्टि दे रहा है, पर तब भी लगातार उनको ना जॉब सेटिस्फेक्शन मिल रही है, ना अपने पसंद की जॉब मिल रही है, ना जॉब में अपने पसंद की सैलरी मिल रही है। तो एक तरीके से वो एक स्ट्रगल से स्ट्रगल कर रहे हैं, कंप्रोमाइज़ वाली स्थिति में नौकरी कर रहे हैं। पर उनकी ये जो इसमें जो उनकी वो है, उनके इंतजार के दिन अब खत्म होने वाले हैं। नवंबर माह में देवगुरु बृहस्पति उनके सप्तम में विराजेंगे धनु राशि में और उनकी काम से जुड़ी जितनी प्रॉब्लम है, जो अभी संघर्ष करते आ रहे थे वो सितंबर 2017 से, वो उनकी काम से जुड़ी काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो बस आपके लिए इंतजार का एक समय जो है ये अक्टूबर का माह है। अक्टूबर के माह के बाद नवंबर में आपकी इंतजार की घड़ियाँ खत्म हो जाएंगी। इसके साथ ही व्यापारी वर्ग के लिए भी थोड़ा संघर्ष का समय है। व्यापारी वर्ग के लिए मिथुन राशि के जातकों के लिए ऐसा समय नहीं है कि समय कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट करके वो रिस्क ले लें। यह समय रिस्क लेने का नहीं है, क्योंकि दशमेश छठे भाव में पड़ा हुआ है। अचानक ही आपका द्वारा लिया गया निर्णय कोई गलत भी हो सकता है। पर इस समय एक विशेष प्रोबेबिलिटी बन के आ रही है मिथुन राशि के जातकों के लिए कि अगर आपका शत्रु आपके खिलाफ कुछ करने की कोशिश करता है तो उसकी कोई भी भूल आपको लगातार लाभ पहुंचा सकती है। तो ये बड़ी उत्तम स्थिति है। अगर आपके कोई कोर्ट केस वगैरह चल रहा है और आपके शत्रुओं ने कोई प्रयास करा आपके संबंध में कोई उल्टी सीधी चाल चलने का, तो उसका निश्चित रूप से फायदा आपको होगा। मिथुन राशि जात वाले जातकों के लिए, उन जातकों के लिए जिनको कोई हृदय रोग है, यानी हार्ट की प्रॉब्लम है या ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है या पेट में एसिडिटी वगैरह होती है, तो ऐसी स्थिति में उनके लिए ज़रूरी है कि अपनी हेल्थ की सावधानी रखें। ग्रहों का गोचर जो है इसके लिए सही नहीं है। अगर आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो समय समय पर ब्लड प्रेशर का जांच कराते रहें और अपनी ब्लड प्रेशर की गोली भी खाते रहें, क्योंकि हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से चतुर्थ भाव पर सूर्य व मंगल का गोचर सही नहीं है। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा तनाव का समय है, क्योंकि सप्तम भाव में जो शनि थे वो मार्गी हो गए हैं। शनि मार्गी होने से और एक्टिव हो गए हैं और सप्तमेश जो आपका गुरु है वो छठे भाव में वैसे ही विराजमान है और इस समय चौथी दृष्टि मंगल भी दे रहे हैं छठे भाव के स्वामी होकर। तो ये समय जो है दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी तनाव का समय है। आप अपने दाम्पत्य जीवन को तनाव से बचाइए और अपने जीवन साथी की हेल्थ का ध्यान रखिए। जीवन साथी की हेल्थ को भी हेल्थ संबंधी कोई प्रॉब्लम हो सकती है या आपका जीवन साथी से किसी बात को लेकर कोई विवाद हो सकता है। तो ओवरऑल अगर हम देखें कि मिथुन राशि के ऐसे जातक जो किसी एक्टिंग, अभिनय, मीडिया, प्रिंटिंग यानी मनोरंजन के क्षेत्र से या शेयर मार्केट से जुड़े हुए थे या फिल्मों से जुड़े हुए थे या किसी क्रिएटिविटी के काम में लगे हुए थे, डिजाइनिंग, फैशन डिजाइनिंग वगैरह इस तरह के क्रिएटिविटी का वर्क करते थे, फिल्में, साहित्य का काम, पत्रकारिता का काम, तो उनके लिए तो ये अक्टूबर का माह बहुत अच्छा ऑप्शन लेके आया है। उनको अपने कार्य में सफलता मिलती दिखाई दे रही है। प्रेम संबंधों के लिए भी समय उपयुक्त है, पर ऐसे जातक जो सिंपल नौकरी वगैरह कर रहे हैं उनके लिए अभी भी थोड़ी स्ट्रगल का समय है। ये समय ऐसा नहीं है कि आपको कोई नई नौकरी मिल सके, अभी भी आप स्ट्रगल करते दिखाई दे रहे हैं और आपको अभी थोड़ा नवंबर माह का इंतजार करना पड़ेगा, तब जाके आपकी स्ट्रगल खत्म होगी। तो अब मैं हम बताती हूँ कि मिथुन राशि के जातकों के लिए अक्टूबर माह में कौन सी शुभ तिथियां निकल कर आई हैं। जब चंद्रमा आपका मिथुन में होगा, सिंह में, वृश्चिक में, धनु में, मीन में व मेष में होगा तो चंद्रमा आपका पॉजिटिव होगा। इस समय अगर आप काम करने का विचार करेंगे तो काम में सफलता की संभावना बढ़ जाएगी। आप वो शुभ राशि, शुभ तिथियां नोट करिए।
दो व तीन अक्टूबर, चार व पाँच अक्टूबर, छः व बारह अक्टूबर, तेरह व चौदह अक्टूबर, पंद्रह व सोलह अक्टूबर, उन्नीस व बीस अक्टूबर, तेईस व चौबीस अक्टूबर, पच्चीस व उनतीस अक्टूबर, तीस व इकतीस अक्टूबर वो शुभ तिथियाँ हैं कि इस समय अगर आप कोई कार्य करने का प्लान करते हैं तो उस कार्य की होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाएगी। अब इसके साथ ही मैं आपको अशुभ तिथियाँ बता दूँ, जब चंद्रमा या तो आपका कन्या का होगा या मकर का या वृषभ का, यानी चंद्रमा या तो चौथे घर का या आठवें घर का या बारहवें घर का, तो ये चंद्रमा आपके लिए नेगेटिव होगा। इन तिथियों को आप नोट करिए, सात व आठ अक्टूबर, सत्रह व अठारह अक्टूबर, छब्बीस व सत्ताईस अक्टूबर, ये वो तिथियाँ हैं जब चंद्रमा आपका पॉजिटिव नहीं होगा। इस प्रकार मिथुन राशि के जातक जातकों के लिए जो क्रिएटिविटी क्रिएटिव लोग हैं, जो क्रिएटिविटी का काम करते हैं, साहित्य का, लेखन का, मीडिया का, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। प्रेमी जोड़ों के लिए बहुत अच्छा समय है। पर अगर आप सरकारी नौकरी में हैं, क्योंकि सूर्य की पोजीशन नेगेटिव है, तो सरकार से जुड़े काम में सावधानी रखें। अगर सरकार में आपका कोई डीलिंग वगैरह होती है तो हो सकता है उसमें कुछ आपको बाधा का सामना करना पड़े। पर ओवरऑल ये समय जो है, अभी मैं तो यही कहूँगी कि मिथुन राशि के जातकों ने इतना धैर्य रखा है, थोड़ा सा धैर्य और रखिए। नवंबर के माह में आपकी काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व होती जा हो जाएंगी। आपको जो अभी तक अपने काम के सिलसिले में जॉब सेटिस्फेक्शन में ही मिल रही थी, आपको नवंबर के माह से आपको आपका मनचाहा काम मिल जाएगा और अपने काम की जॉब सेटिस्फेक्शन भी मिल जाएगी। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।